सब्सक्राइब करिए टेकी यासर यूटूब चैनल को साथ में लगा बेल एकन को भी प्रेस करिए ताक कि आपको मिले मेरे वीडियो के अपडेट सबसे पहले देखने के लिए हेडो काईज वेलकम डूटेगे असे देट चैनल और गश्च सामसंग की एस सीरीज के बारे में आप सभी को पता होगा एटेइन, एटेटी और एटेटी और एटेटी यहाँ पर लॉँच हुए था है काफी जबरदर स्मार्टफोन थे स्पेशली यहाँ पर यह सीरीज जो ओफलाइन मार्किट को टार्गेट करता है और काफी वाल्यू फ़र मणी डिवाइस देखने को मिल रहे थे अब यहाँ पर यह सीरीज का एक और एक मेंबर सामसंग ना आज इंडिया में लॉँच कर दिया है जिसका नाम है सामसंग गैलक्सी A20 क्या को स्पेसिफिकेशन देखने को मिलता है क्या प्राइस पॉइंट पर लॉँच कर रहे क्या आप कोई डिवाइस देखना चाहिए नहीं देखना चाहिए आज की स्टुडियो में सारी चीज़े बताने वाला हूँ तो सीबात पर करते दिना है क्वीडियो को लाइकर टारेक है हम हजार लाइकश का यहां पर रप्करत होगे जिली वीडियो स्टार्ट करते है फ्रेंश वीडियो बात कर लेते हैं सबसEdめ बात कर लेते हैं यहाँ पर यहाँ whiteiger के के बारे में क्योंकि यहाँ पर यह online तो मिले गई, साथ में offline segment में भी सारी दुकानों में Samsung Store में आपको देखने को मिल जाएगा, तो availability is not an issue for Samsung Galaxy A20 अब बात करते हैं यहाँ पर यह phone के specification के बारे में, तो start करते हैं below design से, यहाँ पर again आपको A50 कीता है, यहाँ पर back में आपको glass stick जिसे Samsung कहता है, basically polycarbonate वाली body देखने को मिल जाएगी design काफ़ी attractive लगेगा, glass finish जैसा आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा तो again बोलना चाहूँगा design के मामने में यह phone काफ़ी अच्छा रहने वाला है, लेकिन Bill Cody में कई न कई Samsung न अगें compromise कर दिया है अब बात करते हैं आपर यह phone के display के बारे में, तो यहाँ पर आपको infinity V display देखने को मिलता है, 6.4 इंच का display, HD plus resolution देखने को मिलता है Super AMOLED technology के साथ माता है, display again बोलना चाहूँगा vibrant रने वाल है लेकिन आपको थोड़े बहुत pixelation देखने को मिल सकते है, gaming के time पे अब बात करते हैं आपर यह phone के RAM और storage के बारे में, तो यहाँ पर आपको 3 GB की RAM मिल जाएगी 32 GB की storage मिलेगी, लेकिन अच्छी चीज़ यह है कि यहाँ पर आपको dedicated microSD card का slot देखने को मिल जाएगा Performance के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको Exynos का नया processor Exynos 7884 देखने को मिल जाता है प्रसेसर is decent enough, price point के इसाफ से ठीक ठाक है अगर आप offline segment के phone को देखते हो तो अब बात करते हैं आपर यह phone के camera के बारे में, तो 13 megapixel का आपको primary camera मिलेगा F1.9 aperture के साथ में जो secondary camera आपको 5 megapixel का depth sensing वाला देखने को मिल जाएगा साथ में selfie camera भी है, आपर आपको 8 megapixel का देखने को मिलने वाला screen flash के साथ में अब बात करते हैं आपर यह phone के android version और UI के बारे में तो out of the box आपको pie देखने को मिल जाता है Samsung के one UI पर यहाँ पर यह run करता है segment scanner, face unlock, सारी चीज़े मिलेगी, सारे sensor भी आपको out of the box देखने को मिल जाएगे bitter life यहाँ पर आपको 4000 mAh की देखने को मिलेगी, fast charging के साथ में type C का port भी मिलेगा और fast charger आपको 15 watt का box में ही देखने को मिलेगा यह पुरा package आपको Samsung A20 में देखने को मिलता है, जो के 5 April को यहाँ पर इंडिया में launch हो गया है अब price point के बारे में बात करें तो यह आपको 32 जबल है जो एक ही variant है वो आपको देखने को मिल जाता है साड़े 12,000 की price point पे अब मैं मेरे opinion के बारे में बात करूँ तो देखो अगर आप साड़े 12,000 में online segment में अगर आप देखते हो phones और या Redmi Note 7 Pro आपको 13,000 मिला होगा तो काफी बढ़िया device देखने को मिल जाता है Redmi Note 7 ले लो, Realme 3 Pro मार्केट में आने वाल है और बहुत सारे device है जो के इससे बेटर निकल के आ जाते है लेकिन अगर आप बात करते हो भाई हमें offline खरीदने है भाई हमें flash sales से जंड़ेट नहीं चाहिए हमको Samsung का ही phone चाहिए और offline segment का चाहिए तो साड़े 12000 में it's a pretty decent device आप definitely यहाँ पर यह फोन की तरफ जा सकते हो अगर आपको offline segment के phone चाहिए तो बागि अगर आप online भी purchase कर सकते हो तो आपको market में Realme, Asus और Xiaomi much better provide यहाँ पर कर रहा है अपने सारे phones के साथ में यहाँ यहाँ पर मेरे honest opinion थे हैं यहाँ पर Samsung A20 को लेके आप मुझे नीचे comment section ने बताना साड़े 12000 में क्या आप Samsung A20 पर चेस करना पसंद करोगे नहीं करोगे Samsung ने यहाँ पर यह phone pricing क्या रखी आपको यह pricing पसंद आई है नहीं आई है बताना नीचे comments में यहाँ आपको वीडियो पसंद आई होगी और गईस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब कर देना मिलता अपसे सेगले के सेफ वीडियो में जब तक के लिए थैंक यू